सिल्वर स्क्रीन पर अपने अभिने का पर्चम फैरातीं कभी नागिन बन के नजर आतीं तो कभी आशा बन के आतीं रीना रॉय रीना रॉय का जन्म 7 जन्वरी 1957 में हुआ था रीना रॉय एक मुसलिम पिता और एक हिंदु माता की संतान थी इनके जन्म के कुछ वर्षों के बाद इनके माता पिता ने तल्लाक ले लिया था ये भी एक वजह रही कि रीना रॉय ने फिल्मों की तरफ रुख किया और 15-16 सा इशारा सहाब की नई दुनिया नए लोग थी जिसमें इनके साथ डैनी डिन्जाउंगपा भी थे लेकिन ये फिल्म डिब्बे में बंद कर दी गई उसके बाद बी आर इशारा ने ही फिल्म जरूरत बनाई जिसमें रिना रॉय और डैनी डिन्जाउंगपा को लिया और भी रिना रॉय स्ट्रगल कर रही थी और सन 1975 में आई फिल्म काली चरन जिस फिल्म के बाद रिना रॉय ने कभी पलट के नहीं देखा फिल्म काली चरन एक ऐसी फिल्म थी जिसमें सुभाज गई पहली बार एक डारेटर के तौर पे आ रहे थे और साथ में विलन से हीरो की तरफ बढ़ते हुए शत्रुगन सिना भी थे फिल्म काली शरन के बाद रीना रॉय और शत्रगुन सिना की जोड़ी इतनी महशूर हुई कि कुछ लोगों ने इनके लिंक अप की बातें भी की रीना रॉय ने सुनील रच साहब के साथ भी कई फिल्म्स में काम किया जिसमें सन 1976 की नागिन सबसे उपर आती है इस फिल्म में रीना रॉय ने एक इच्छाधारी नागिन का किरदार निभाया था और अपनी अभीने और निर्ते की प्रतिभा से लोगों का दिल जीत लिया था यूँ तो रीना रॉय की एक के बाद एक फिल्म हिट हो रही थी लेकिन एक बार फिर शत्रुगन सिना के साथ आई फिल्म विश्वनाथ ने बॉक्स आफिस पर हंगामा मचा दिया सन 1983 तक आते आते रीना रॉय फिल्म इंडस्ट्री की टॉप मोस्ट हिरोइन्स में गिनी जाती थी और तब ही रीना रॉय ने एक ऐसा फैसला लिया जिसने इंडस्ट्री के लोगों को ही नहीं बलकि उनके फैंस को भी हिला दिया ये फैसला था शादी का पाकिस्तानी क्रिकेटर महसिन खान के साथ रीना रॉय ने शादी की और शादी के बाद रीना रॉय ने फिल्मों से तकरीबं सन्यास ले लिया अपनी विखरती हुई शादी को देख रीना रॉय ने अपने हजबन से तलाक लिया और फिर सन 1992 में फिल्म इंडस्ट्री के तरफ रुख किया इस बार रीना रॉय एक चरित्र अभिनेत्री के तौर पर फिल्मों में काम कर रही थी लेकिन एक टॉप मोस्ट हिरोईन की ये वापसी उसे चरित्र अभिनेत्री ही बना पाई रिना रॉय ने लॉटने के बाद फिल्म आदमी खेलोना है और जेपी दत्ता की फिल्म रिफ्यूजी में काम किया भारतिय सिनेमा के थिहास में रिना रॉय का हमेशा एक अलग मकाम रहेगा बॉलीवुट की लेटिस्ट खबरें और गॉसिप के लिए लॉग आन करें facebook.com slash ultra hindi or twitter.com slash ultra hindi par